Hello friends, CompetitionCommunity के weekly current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में साइंस एंड टेक और Environment से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण पहलुओं को जो आपके एग्जाम के लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे हम पिछले वीक में जहां तक हमने कवर किया हुआ था 3 अप्रैल तक हम कवर किए थे, इसके आगे 4 अप्रैल से लेके 10 अप्रैल तक के उन सभी महत्वपूर्ण फैक्ट को कवर करेंगे जिसका संबंध Environment और Science & Technology से रिलेटेड है। और हमारा अप्रोच हमेशा की तरह इसके स्टैटिक पार्ट को भी कवर करते चलेंगे विथ डायनामिक। डायनामिक में आपका current affairs आ जाएगा, स्टैटिक में आपका उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण फैक्ट कवर होंगे जो आपका कंसेप्ट बिल्डिंग का कार्य करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, जिसमें कि सबसे फर्स्ट पॉइंट आप यहाँ पे देख रहे हैं और एक बहुत इंपॉर्टेंट इमेज देख पा रहे होंगे। ये है world wide fund for nature W W F का लोगो, जिसमें कि आप रेड पांडा को देख रहे हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस पॉइंट में कि वन्य जीव व्यापार पर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ क्या है? वर्ल्ड वाइड फंड। ठीक है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जो है यहाँ पे देख रहे हैं, ये बेसिकली 1961 में इसका गठन हुआ था। इसका मुख्यालय ना-, अ, जो है ग्लैंड यानी स्विट्जरलैंड में स्थित है। ये कई बार एग्जाम में आपके पूछा जा चुका है। अब यहाँ पे इसका काम क्या होता है? ये इसका काम होता है कि पर्यावरण संरक्षण, रिसर्च और उसके डेवलपमेंट से रिलेटेड सभी विषयों पर ये काम करता है। और इसका उद्देश्य ये है कि पृथ्वी पर पर्यावरण की क्षरण को रोकना और एक ऐसे सतत विकास की परिकल्पना करना और उसका निर्माण करने की ओर आगे बढ़ना जिसमें कि मनुष्य अपना ग्रोथ डेवलपमेंट प्रकृति के साथ सामंजस्य बैठाकर ही वो कर सके। ठीक है, तो ये बेसिकली इसका ऑब्जेक्टिव है। अब इससे रिलेटेड एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कंटेंट है, वो है कि ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ कौन-कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करती है। तो तीन महत्वपूर्ण रिपोर्ट पब्लिश करती है, living planet report, living planet index and ecological footprint calculation. ठीक है, living planet report, living planet index और इकोलॉजिकल फुटप्रिंट कैलकुलेशन। ये इसका करंट का ना हो के इसका जो स्टैटिक पार्ट है, याद रखेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट है। अब इसका जो रिपोर्ट पब्लिश हुआ वो किसके बारे में है? Basically world wide fund, uh, wild life fund के द्वारा जो इस रिपोर्ट पब्लिश की गई है, म्यांमार यानी कि बर्मा में ऑनलाइन वन्य जीवों की अवैध, अवैध खरीदी बिक्री हो रही है, जिसमें कि जितने भी जो संकटग्रस्त जीव है उनके लिए क्या है, उनके विलुप्त होने का खतरा और ज्यादा मंडरा रहा है। तो बेसिकली इसमें क्या था, इसमें है कि हम देखते हैं कि ऐसे बहुत सारे व्यापार में जो ट्रेड किया गया उसमें 173 ऐसे प्रजातियां स्पीसीज हैं और इसमें भी कितने 54 जो है वैश्विक विलुप्ति का सामना कर रही हैं। ठीक है, उनका भी ट्रेड यहाँ पे किया गया है। कहाँ पे? म्यांमार में ऑनलाइन ट्रेडिंग हो रही है। और चूंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कानून है कि इंटरनेशनल ट्रेड इसका जो है नहीं किया जा सकता, एक संधि भी है जिस उस संधि का उल्लंघन नहीं किया जा सकता। तो बेसिकली ये एक इम्पॉर्टेंट अवेयरनेस और एक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे देख रहे हैं कि जिन जानवरों का जो ट्रेडिंग किया गया, जिसमें कि आप देखते हैं बियर, एलिफेंट, गिब्बन, यानी कि वो जो आ, कुछ मंकीज, पेंगोलिन। देखो ये पेंगोलिन ही इस बार हम पढ़ रहे थे अक्सर न्यूज़ में कि कोविड नाइन्टीन का जो वायरस आया पेंगोलिन से आया है, ऐसा माना जा रहा था। हालांकि अभी तक किसी को आधिकारिक रूप से इसको जो है समर्थन नहीं मिला है, है ना। ऐसे बहुत सारे जो है जो विलुप्त होने के कगार पर है, उनका इंटरनेशनल ट्रेड यहाँ पे किया जा रहा है। तो ये जो है इस रिपोर्ट में पब्लिश की गई है और ये बहुत ज़्यादा इसका जो है ग्रोथ है, 75% की इसकी ग्रोथ है। इस प्रकार इंटरनेशनल ट्रेड जो इलीगल है ये किया जा रहा है। दूसरा महत्वपूर्ण फैक्ट इसमें देख रहे हैं कि रेड पांडा, रेड पांडा खुद भी एक क्या क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है। और अगर आपको यहाँ पे इसका स्टैटिक पार्ट अगर समझना है, जो कई बार यूपीएससी एग्जाम में भी पूछा जा चुका है कि रेड पांडा के बारे में हम क्या जानते हैं, क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है, और क्या जानते हैं इसकी उपस्थिति या ये कहाँ पे इसका प्रेजेंस है। तो जो भारत का जो ईस्टर्न हिमालय है, जो है पूर्वी हिमालय है, और उसके आसपास के क्षेत्रों में मिलता है। जैसे कि आप अरुणाचल प्रदेश आप ले लो, सिक्किम आप ले लो, दार्जिलिंग वाला एरिया, या उससे सटे देश जैसे कि भूटान, नेपाल, चाइना, इन जगह पे ये रेड पांडा मिलता है। और ये world world wild life fund का जो है ये लोगों के तौर पे इसे क्या है, ये इसे शामिल किया गया है। याद रखें काफी लंबे समय से एग्जाम में पूछा जा रहा है ये, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट कंटेंट है, आप ध्यान रखेंगे। सेकंड, उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन फिर भी जान लें, ठीक है। लाइक फिर भी ये क्योंकि कंटेंट है आपके करंट का कोई पार्ट स्किप मत हो, इसलिए मैंने इसे भी शामिल किया है कि मिशन इंटीग्रेटेड बायो रिफाइनरीज जो बेसिकली किसके लिए, क्लीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी स्वच्छ ऊर्जा या इसे अक्षय ऊर्जा या रिन्यूएबल एनर्जी भी कहते हैं, उसके लिए पीपीपी मोड में भविष्य के लिए एक क्या है नई पहल स्टार्ट की जाएगी गई है, जिसे जो है department of science and technology के द्वारा, ठीक है, क्या किया गया है, मटेरियल एक्सेलरेशन प्लेटफॉर्म मैप को शुरू किया गया है, जिसमें कि हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इन्वॉल्वमेंट करेंगे, जिसमें कि नेक्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर, ठीक है, क्वांटम कंप्यूटिंग वगैरह हम यूज करेंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करेंगे, मशीन लर्निंग, रोबोटिक्स आदि, उनकी क्षमताओं को उसको यूटिलाइज करके, या फिर हम कहें कि टेक्नोलॉजी के समावेशन के द्वारा हम क्लीन एनर्जी के अब लाइक उसके जो ऑब्जेक्टिव्स को हम पा सकेंगे, ठीक है, जिसमें कि मिशन इंटीग्रेटेड बायो रिफाइनरीज का लक्ष्य रखा गया है कि वर्ष 2030 तक क्या है, 10% ऊर्जा जो है जीवाश्म आधारित होगी, ठीक है। इस बात को हम लक्ष्य रखें। आपको पता होगा कि 2030 तक हम देखेंगे 500 गीगावाट का जो है ये रिन्यूएबल एनर्जी का ऊर्जा लक्ष्य रखा गया, जो पिछले अभी एग्जाम में पीएससी में पूछा भी गया जा चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे ये जो इंपॉर्टेंट जो इनिशिएटिव है ये बायो रिफाइनरी के जो है उसके व्यवसायीकरण में तेजी लाना और नई प्रकार की जो समाधान है उसका नई प्रकार की इनिशिएटिव, नए रिजल्ट, नए लक्ष्य जो है इसे हासिल किए जा सकेंगे। इसकी जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जितना भी जो एमिशन होता है, किसका एमिशन होता है, कार्बन का एमिशन होता है। तो कार्बन एमिशन पे क्या होगा कि ग्रीन हाउस गैस यानी कि अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा। अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता है तो, है ना, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा कि ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे, क्लाइमेटिक चेंजेस होगा, उसका प्रभाव सभी फ्लोरा फौना पर पड़ेगा। ठीक है, तो वैश्विक उत्सर्जन का सबसे ज्यादा भाग किससे हो रहा है, वो होता है जो ट्रांसपोर्टेशन और जो इतने व्हीकल्स वगैरह से होते हैं उसका एक तिहाई के लिए जिम्मेदार है। और उसमें भी से हम क्या देखते हैं, एक चौथाई परिवहन क्षेत्र के लिए जिम्मेदार है। एवं यह भी क्या है, आने वाले समय में 2050 तक और बढ़ने का जो है इसका अनुमान है। तो यहाँ पे जो ग्रीन हाउस गैस के एमिशन ज़्यादा बढ़ रहा है उसके कारण जो है हम अर्थ का टेम्परेचर बढ़ने को देखते हैं। उस सब में क्या है, उसे रोकने के लिए और खासकर ये जो इनिशिएटिव जो स्टार्ट किया गया है मिशन इंटीग्रेटेड बायो रिफाइनरीज का जो लक्ष्य है, याद रखना 2015 में जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, पेरिस एग्रीमेंट के बाद से ही ये स्टार्ट हो गया था। और अभी जो है प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा जो है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 23 के में 26 में हम यहाँ पे इस बात पर भी फोकस किया, किया गया है कि 2030 तक 500 गीगावाट का हम रिन्यूएबल लक्ष्य जो है हम हासिल करेंगे। और यदि हम ऐसा कर लेते हैं तो हम दुनिया के उन जो है शीर्ष देशों में शामिल होंगे जो ये लक्ष्य को हासिल करेंगे। ठीक है, तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। आगे हम देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये है कोरोना का नया जो है आपका वेरिएंट है, कोरोना वैक्सीन वायरस का जो है एक्सी वेरिएंट, ओमिक्रॉन वेरिएंट जो वर्ष 2022 में जो है पाया गया था, जिसका जितना भी 2022 में अभी तक जितना भी संक्रमण हुआ है वो इसी जो है ओमिक्रॉन एक्सी वेरिएंट के द्वारा हुआ है। इसके दो वेरिएंट हैं, B A dot two one और बी ए डॉट टू। ठीक है, तो यहाँ पे ये दो चीजें याद रखेंगे, इसके सब वेरिएंट है। सब वेरिएंट क्या है कि जब इसमें क्या होता है, रिकॉम्बिनेशन इसे कहा जाता है, रिकॉम्बिनेंट भी कहा जाता है एक्सी वेरिएंट को। क्या ये इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो अपना रूप बार बार बदल लेता है। तो इसे देखते हैं कि पहली बार जनवरी 2022 में इसे यूनाइटेड किंगडम में खोजा गया था। अब यहाँ पे कोई किसी का वेरिएंट कैसे बनता है, कैसे उसका नया स्ट्रेन बनता है, एक स्टैटिक पार्ट को आप यहाँ पे समझिए कि मान लो जैसे कि ये एक क्या है, पेरेंटल स्ट्रेन है, एक कोविड वायरस है। ठीक है, जैसे कि मान लो इसे थोड़े समय के लिए मान लीजिए ये कोरोना वायरस का एक्सी वेरिएंट है। ठीक है, तो एक्सी वेरिएंट ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है जो इसमें देखते हैं, इसका जो रेप्लिकेशन होता है उसमें क्या होता है कि जब अपनी रेप्लिकेशन या रेप्लिका बनाता है, कोई वायरस अपना रेप्लिका बनाया, ये रेप्लिका इसका जो आरएनए का स्ट्रक्चर होता है ध्यान देंगे, एक वायरस है, वायरस अपना रेप्लिका बनाएगा, अपनी प्रतिकृति डुप्लीकेट वाला जो है इस प्रकार का वायरस बनाएगा। तो उसमें जो आरएनए का जो है स्ट्रक्चर होता है, उसकी जो संरचना होती है, वो हूबहू नहीं बन पाती, उसमें कुछ ना कुछ अपना जो है चेंजेस हो जाता है। तो समय के साथ उनका जो, आ, जो जेनेटिक जो सीक्वेंस है उसमें थोड़ा क्या होती है, डिफरेंस होता है। ठीक है, पहला रेप्लिका बनाया, रेप्लिका बनाने के बाद उसका जो है जीनोमिक सीक्वेंस देखते हैं, ठीक है, उसका आप यहाँ पे सीक्वेंस देखेंगे तो उसमें कुछ चेंजेस होता है, और यही चेंजेस को क्या कर देते हैं कि हम आने वाले जो है अगले जनरेशन में हम कह देते हैं म्यूटेशन हो गया कहते हैं, उसे क्या कहते हैं, म्यूटेशन यानी उत्परिवर्तन हो गया कहते हैं। और यही नए म्यूटेशन जब क्या है, कभी-कभी वेरिएंट कहा कह दिया जाता है, जिसमें कि एक या कई म्यूटेशन हो सकते हैं, वो हार्मफुल हो सकता है, वो डेंजरस हो सकता है, उसका अपना एक कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकता है, उसका एक लक्षण होता है। तो जब एक नए वेरिएंट में मूल वायरस की तुलना में अलग-अलग उसका जो है कार्यात्मक गुण होता है, तो वो क्या है, जन आबादी के बीच में, पॉपुलेशन के बीच में वो क्या होता है, कई बार बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे याद रखें तो कि यहाँ पे याद रखेंगे जो वेरिएंट होते हैं, ये जो वेरिएंट होते हैं कि सभी, अ, लाइक स्ट्रेन जो होते हैं वेरिएंट हो सकते हैं, लेकिन सभी जो वेरिएंट है वो स्ट्रेन हो जरूरी नहीं। ठीक है, सभी वेरिएंट वो स्ट्रेन हो जरूरी नहीं, लेकिन सभी स्ट्रेन जो है वेरिएंट होते ही होते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली कुछ बातें आपको समझनी है। कुल मिला के अपना जो है म्यूटेशन करके नए नए रूप में लाता है। नया रूप में देखते हैं आरएनए का जो स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड का उसमें जो जीन का सीक्वेंस होता है वो अलग-अलग होता है। अलग-अलग होता है तो म्यूटेशन के बाद देखते हैं कि वह नुकसानदायक हो सकता है, बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। कुछ ऐसे वैक्सीन जैसे कि अभी कोविड का जो सेकेंड लहर हुआ था बहुत ही जो है वो डेंजरस था। ठीक है, तो बस इतना को आप याद रखेंगे। ठीक है, जहां पे कहां कौन से कंट्री में पाया गया था, यूनाइटेड किंगडम में पाया गया था जनवरी 2022 में। और ये जो है अभी 600 से अधिक देशों के, मतलब विभिन्न देशों में एक्सी के 600 से अधिक जो है नमूने उसके मिल चुके हैं। ठीक है, बाकी वो इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पे देखते हैं अगला पॉइंट कि पृथ्वी अवलोकन उपग्रह, ठीक है, जीरो टू को वर्ष 2022 की दूसरी तिमाही में लॉन्च किया जाएगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखें कि यहाँ पे लिखा गया है अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट, ठीक है, पृथ्वी अवलोकन उपग्रह, ठीक है, ये कौन सा दिया हुआ है, जीरो टू है। लेकिन आप यहाँ पे देख रहे हैं कि P S L V C fifty two E O S zero four, तो ई ओ एस जीरो फोर जो है वर्ष 2022 का सबसे फर्स्ट लॉन्च था। अब आप सोच रहे होंगे कि ई ओ एस फोर लॉन्च हो गया, टू क्यों लॉन्च नहीं हुआ है?
याद रखें जो कोविड सिचुएशंस के कारण EOS zero two का जो है लॉन्चिंग नहीं किया जा सका था, लेकिन उसके बाद हम देखते हैं कि EOS zero four जो है लेटेस्ट में इसे लॉन्च किया गया है। EOS zero four क्यों इंपॉर्टेंट है? 2022 का ये पहला लॉन्चिंग था, PSLV का 52 नंबर का जो है मिशन था, ठीक है। पोलर सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल सिर्फ 52 नंबर का जो है यहाँ पे लॉन्चिंग था, और जिसमें कि हम देखते हैं दो पैसेंजर सैटेलाइट भी ले गए थे, और ये 2022 का प्रथम लॉन्चिंग है, इसलिए आने वाले 3 4 5 6 महीनों में जितने भी एग्जाम्स होंगे वहां पे इसके लिए ये कंटेंट जो है इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब EOS zero two क्यों लॉन्च नहीं किया गया था, उसकी क्या खास बात है, इसे थोड़ा देख लेते हैं कि यहाँ पे देखते क्या है कि EOS zero two क्या है, विभिन्न नई तकनीकों के हेतु एक क्या है, एक डेमोन्स्ट्रेशन सैटेलाइट है जो क्या करेगा, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, जियोलॉजी, ठीक है, यहाँ पे जल विज्ञान, लघु विद्युत, इलेक्ट्रॉनिक्स, रिएक्शन व्हील्स और आदि सभी चीजों में क्या है, ये एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन होगा। और ये स्मॉल सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल के लिए एक पैलोट का भी ये निर्माण करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे ये स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से भी संबंधित है, जो हाल ही में क्या है, इसे स्टार्ट किया गया था 2019 में। कहां से स्टार्ट किया गया था? SSLV के सभी प्रोजेक्ट कहां से होते हैं? यहाँ पे याद रखेंगे कि जो new space India limited NSIL, जो कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, बेंगलोर में है, यहाँ से बेसिकली SSLV के सभी प्रोजेक्ट जो है रेगुलेट या लॉन्च किए जाते हैं, ठीक। अब यहाँ पे याद रखें EOS, ऐसे सभी स्टूडेंट जो नहीं जानते ये क्या है, बेसिकली क्या है, एक रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट होता है जो मेजर करता है, मापता है कि अर्थ का सरफेस में बहुत सारे ऐसे इंफॉर्मेशन को, इसमें राडार लगा होता है, राडार इमेजिंग सैटेलाइट होते हैं, हाई रिजोल्यूशन वाले कैमरे लगे होते हैं जो मानचित्रीकरण, कार्टोग्राफी करते हैं, ठीक है। जैसे कि कार्टोसैट 2, कार्टोसैट 3 जो होते हैं वो क्या है, मानचित्र बनाते हैं बहुत हाई रेजोल्यूशन वाले या HD वाले, ठीक है। तो यहाँ पे देखते क्या है, बेसिकली जितने भी EOS होते हैं वो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट होते हैं। रिमोट सेंसिंग भी दो टाइप का होता है, एक्टिव रिमोट सेंसिंग और पैसिव रिमोट सेंसिंग, ठीक है। वो, वो बाद में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल ये समझिए कि ये जो EOS है ये बेसिकली काम क्या करता है कि फिजिक जो है पृथ्वी की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक प्रणालियों के बारे में जानकारी उपलब्ध करता कराता है। और कई जो ऐसे EOS उपग्रह सूर्य की SS सूर्य तुल्यकालिक कक्षा में क्या है, नियोजित किया जाता है, सन सिंक्रोनस ऑर्बिट, ठीक है। सन सिंक्रोनस ऑर्बिट मतलब थोड़ा सा इस प्रकार टिल्ट होता है ताकि सनलाइट इसमें पड़ते रहे और वो क्या है उस प्रकार उसको एनर्जी भी मिलते रहे, ठीक है। इसरो द्वारा हाल में जो लॉन्च किया गया है रिसोर्स सेट 2, कार्टोसैट 1, 2, 2A, 2B, RISAT. RISAT का मतलब राडार इमेजिंग, इमेजिंग सैटेलाइट, ठीक है। रिसोर्स मतलब जो है, जो बेसिकली जितने भी रिसोर्स हैं उसके बारे में मैपिंग करता है, जानकारी देता है। ओशन सेट, मेगाट्रॉपिक्स या मेटीरियोलॉजिकल वाले हैं, ठीक है, मौसम संबंधी वाले हैं, सरल स्केट सेट है ना, ये सब आदि, इनसेट, ये सभी क्या हैं आपके EOS satellite हैं या हम कह सकते हैं कि ये इसरो के द्वारा रिसेंट में लॉन्च किए गए सभी ईओएस सैटेलाइट हैं। ठीक है, बस इतना जाने, इसरो के बारे में बार-बार बताने की जरूरत नहीं है। ISRO Indian space research organisation पूरे विश्व में देखेंगे एक शीर्ष संस्था स्पेस एजेंसी है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बेंगलुरु में है। और यहाँ पे याद रखेंगे इसरो का जो है डिफरेंट अलग-अलग पूरे कंट्री में उसके क्या है सेंटर्स हैं, जिसको सेंटर्स को भी बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, ये बातें सभी क्लियर हो गई। आगे बढ़े तो आगे हम बढ़ते हैं कि चांदीपुर, चांदीपुर कहाँ है, उड़ीसा के पास एक जो आइलैंड है, उस वहां पे क्या देखते हैं उड़ीसा में ही आता है वो। उड़ीसा के चांदीपुर में एकीकृत integrated range ITR, ITR integrated testing range, ठीक है, वहां से क्या है मिसाइल प्रणाली, ठीक है, solid fuel ducted ramjet, ramjet क्या है, एक इंजन है, ठीक है, रैम डिफरेंट टाइप के इंजन हैं, अभी मैं बताऊंगा। तो उसमें क्या है उसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो पूरे विश्व में बहुत कम देशों के पास है। ये टेक्नोलॉजी के बारे में याद रखें कि जो सुपरसोनिक स्पीड होती है, ठीक है, जिसमें कि हम देखते हैं कि अगर हम देखते हैं किसी ध्वनि की स्पीड, मतलब जिसका जो है स्पीड एक मैक्स से कम हो तो सबसोनिक, ठीक है, एक से तीन के बीच में हो तो सुपरसोनिक, ठीक है, सुपरसोनिक। अगर यहाँ पे देखते हैं पांच से ज्यादा हो तो उसमें हाइपरसोनिक, ये तीन प्रकार की स्पीड होती है। तो जो सुपरसोनिक स्पीड वाले मिसाइल को क्या है वहां पे उसको अच्छा देखना, उसमें डिफेंड करना या उस स्पीड से जाने के लिए इस प्रकार की टेक्नोलॉजी बहुत हेल्पफुल होने वाली है। डीआरडीओ ने 2017 में सबसे पहले इसे क्या है लॉन्च करने का कोशिश किया था। एस एस एफ डी आर याद रखेंगे, ठीक है, इसका फुल फॉर्म, ठीक है, एस एफ डी आर यानी सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट, ठीक है, 2018 और 2019 में इसका सफल परीक्षण किया गया था। और अभी इसी जो है पिछले वीक में इसका जो है ये जो S D S F D R जो है इसका भी सक्सेसफुली टेस्टिंग किया गया। और ये क्या है भारत और रूस के द्वारा संयुक्त रूप से विकसित है। और याद रखना हैदराबाद और जो है पुणे के लैब्स का इनमें क्या है बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है। डीआरडीओ के भी डिफरेंट लैब्स हैं, जैसे कि अभी आप देखते हैं 52 प्लस 1 53 थे, ठीक है। अब जो है उसके नंबर्स अगर रिसेंट में वेबसाइट में देखेंगे तो 60 दिखा रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं नंबर ऑफ लैब्स भी अब क्या है इसके बढ़ गए हैं। ये लैब अलग-अलग प्रकार के कार्य करके ये क्या करते हैं डीआरडीओ को असिस्ट करते हैं और अलग-अलग प्रकार की टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में वो मदद करते हैं, ठीक है। महत्व इसका देखते हैं क्या है कि मिसाइल को सुपरसोनिक गति से बहुत लंबी दूरी पर हवाई खतरों से सुरक्षित करता है, ठीक है। यानी सामने मिसाइल आ रहा है सुपरसोनिक स्पीड से, तो लम जो हवाई हमला से खुद को क्या सुरक्षित करेगा और विश्व के कुछ गिने चुने देशों के पास ही है, ठीक है। हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें जो एस एफ डी आर तकनीक का उपयोग करती है, लंबी दूरी तक मार करने में सक्षम होती हैं, क्योंकि उन्हें ऑक्सीडाइजर अर्थात वायुमंडलीय से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती। यानी कि हम कहते हैं कि जब लंबी दूरी में हम जाएंगे तो आपको एटमॉस्फेयर से बाहर जाना पड़ेगा, तो एटमॉस्फेयर के अंदर जाएंगे तब तो ओ टू अवेलेबल है, एटमॉस्फेयर के बाहर जाएंगे तो वहां O2 अवेलेबल नहीं होता, ठीक है। और रैमजेट इंजन की खास बात याद रखें, जब इंजन ये चालू होता है तभी इस प्रकार की तकनीक जो है यूज की जा सकती है। इस एस एफ डी आर के बारे में याद रखें, ये रैमजेट इंजन सिद्धांत की अवधारणा पर काम करता है। डिफरेंट टाइप के इंजन होते हैं, जैसे क्रायोजेनिक इंजन जो निम्न ताप पे काम करता है, जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है फ्यूल के तौर पे यूज किए जाते हैं, ठीक है। रैमजेट, स्क्रैमजेट, RLVTD है ना, री लॉन्चिंग व्हीकल जो है टेक्नोलॉजी ड्रिवन जो पार्ट है वो भी इसमें क्या है यूज हो, हो सकते हैं इस प्रकार के इंजन वगैरह। और शुरुआत में हम देख रहे थे पांच चरणों वाले इंजन होते थे, चार चरणों वाले इंजन होते थे, फिर तीन चरणों वाले इंजन होते हैं। पहले देखते थे सॉलिड टाइप के इंजन लाइक फ्यूल यूज किए जाते थे जिसमें कि बहुत सारा वेस्ट निकलता था। कुछ समय बाद जो है उसका लिक्विड टाइप की इंजन, लिक्विड टाइप के फ्यूल यूज किए जाने लगे। लेकिन वर्तमान में हम देखते हैं क्रायोजेनिक जैसे बहुत सारे एडवांस टाइप के इंजन यूज कर रहे हैं जो काफ़ी ज़्यादा थ्रस्ट जनरेट करता है। और इसी प्रकार का एस एफ डी आर का ये जो टेक्निक है ये भी अपने आप में काफ़ी रिवॉल्यूशनरी है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीडाइजर के तौर पे ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। और यहाँ पे क्या है एक आ, कह सकते हैं एक सॉलिड वाला जो भी है यहाँ पे फ्यूल्स को भी वो यूज़ कर सकता है। और अच्छी बात क्या है कि एटमॉस्फेयर से बाहर जाके भी ये अटैक कर सकता है क्योंकि उसको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। ये बातें आपको याद रखेंगे, बाकी चीजें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। डीआरडीओ, डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुई थी, ठीक है। जी सतीश रेड्डी इसके जो है चेयरमैन है, ठीक है। और क्या खास बात है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दिल्ली पे है, दिल्ली, न्यू दिल्ली पे है इसका हेडक्वार्टर। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हम कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट की ओर, जिसमें कि हम देखते हैं कि बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट है। मेरे ख्याल से आज के स्लाइड का सबसे इंपॉर्टेंट कंटेंट यही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि new W H O global air quality जो है उसके जो गाइडलाइंस हैं। एयर क्वालिटी इंडेक्स जानते हैं? एयर क्वालिटी इंडेक्स AQI इसे कहते हैं। AQI में हम देखते हैं कि जो जितने नंबर आठ इंपॉर्टेंट पॉल्यूटेंट को शामिल किया जाता है, प्रदूषकों को शामिल किया जाता है। तो जिसमें कि WHO क्या करता है, केवल छह को कंसीडर करता है। और ये छह जो होती हैं, छह जो प्रदूषकों जो वायु गुणवत्ता के आ, का जो है पूरा स्तर को डिसाइड करते हैं, और यदि इनका प्रेजेंस है तो बहुत ज्यादा वहां पे डेंजरस है ऐसा माना जाता है। तो ये छह प्रमुख पॉल्यूटेंट WHO के हिसाब से कौन-कौन सा है? देखिए, particulate matter 2.5, particulate matter 10 PM मतलब है ना कणिकी पदार्थ, ठीक है, 2.5, 10 और ओजोन है ना। उसके बाद देखते हैं NO2, nitrogen dioxide, sulphur dioxide और कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक। तो यहाँ पे देखेंगे तीन प्लस तीन छह है, तो ये उन पॉल्यूटेंट का नाम है, यहाँ पे इसे रट्टा मार ले, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो पर्टिकुलेट मैटर 2.5, 10 वगैरह है, जब भी लंग्स वगैरह में पहुंच जाता है, ये एक ऐसा हार्मफुल पॉल्यूटेंट है जिसका साइज बहुत ही छोटा होता है। यदि लंग्स में पहुंच गया, हार्ट में पहुंच गया या आपके ब्लड में भी वो लाइक बह के जा सकता है, तो आपका हार्ट जो है, हार्ट जो है अटैक जो आता है या जो है मतलब आप कह सकते हैं कि जो लंग्स में जो प्रॉब्लम्स आती है या ब्रेन स्ट्रोक भी जो आता है, ये सब चीज़ों के लिए ये पर्टिकुलेट मैटर जो है रिस्पॉन्सिबल हो सकता है। ठीक है, तो ये याद रखें, ओजोन अपने आप में ग्रीन हाउस गैस भी है, बैड ओजोन कहेंगे, ठीक है, और यहाँ पे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, तो यहाँ पे तीन प्लस तीन छः हो गए। अब यहाँ पे अगर दो और पॉल्यूटेंट को जोड़ दो, कौन कौन सा दो पॉल्यूटेंट, एक है लेड, ठीक है, पीबी लेड, और दूसरा है अमोनिया, ठीक है, ये दो चीजों को ऐड कर दो तो एयर क्वालिटी इंडेक्स बन जाता है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में अगर हम देखते हैं कि ये क्या है, किसके द्वारा है, CPCB, central pollution control board के द्वारा ये जो है भारत में लागू किया जाता है। WHO के हिसाब से छह पॉल्यूटेंट है, लेकिन सीपीसीबी के हिसाब से उसमें दो चीजें और जोड़ दो, लेड और अमोनिया, तो इस प्रकार जो बन जाता है वो है आपका एयर क्वालिटी इंडेक्स, याद रखेंगे, ठीक है, जिसमें अपने अपने ये ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि आप देखते हैं कि 2021 का जो लेवल है कितना गया है और 2015 का लेवल था क्या है, ये देखा गया है। थोड़ा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका देख लेते हैं। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये क्या है, सात अप्रैल, सात अप्रैल क्या मनाया जाता है, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। उसके जस्ट पहले लॉन्च किया गया है कि पूरी वैश्विक वैश्विक आबादी WHO के द्वारा जो निर्धारित सीमा है उस सीमा से अधिक मतलब खराब प्रकार की वातावरण में रहती है, सांस लेती है, ठीक है, जिसमें कि आप देखते हैं कि WHO की जो वायु गुणवत्ता जो जो है उसका जो निर्देश था उसमें हम देखते हैं कि 117 देशों में करीब हम कह सकते हैं 117 देशों के बहुत सारे ऐसे देशों का करीब 6000 ऐसे कंट्रीज का स्टेट, 6000 ऐसे शहरों का जो है इसमें इसे शामिल किया गया है। और उसमें क्या देखते हैं कि उच्च आय वाले 17% शहरों में 2.5 और पार्टिकुलेट मैटर 10 का स्तर जो है WHO के द्वारा वायु गुणवत्ता निर्देशकों के भीतर है, ठीक है, केवल 17% याद रखेंगे, ठीक है। और निम्न आय वालों में देखते हैं एक परसेंट से भी कम शहरों में क्या है, ये अनुपालन जो है वो कर पा रहे हैं, मतलब बाकी जो है बहुत ही खतरनाक स्थिति में रह रहे हैं कि WHO के अनुसार, ठीक। तो यहाँ पे याद रखेंगे इसकी निगरानी भी की जा रही है, उसके बावजूद जो है हम देखते हैं कि लाइक इस प्रकार का प्रदूषण का बहुत स्तर बढ़ रहा है। पहली बार पहली बार नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को हम यहाँ पे क्या है जमीनी स्तर पर, सतही स्तर पर मेजरमेंट किए हैं, याद रखेंगे इसी WHO के पार्ट में, ठीक है, जिसमें कि एयर क्वालिटी इंडेक्स अलग चीज है और WHO के हिसाब से जो पॉल्यूटेंट है वो अलग चीज है। इसमें छह है WHO के हिसाब से और एयर क्वालिटी इंडेक्स के हिसाब से आठ है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे वो एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं पल्लू जो है पॉलीथीन, ठीक है, पॉलीथीन क्या है, यहाँ पे देखते हैं कि M O E F C C के द्वारा, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट है ना, एनवायरमेंट और जो है क्लाइमेट चेंज के द्वारा, यानी पर्यावरण मिनिस्ट्री के द्वारा हम कहेंगे तो, तो एक क्या है, प्रभावी प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन पर, ठीक है, जागरूकता हेतु एक मैस्कॉट है, प्रकृति मैस्कॉट या शुभंकर, और हरित पहल जो है उसका शुभारंभ किया गया है। ठीक है, इसमें क्या है, इस मैस्कॉट या शुभंकर के बीच में क्या है, जनता के बीच छोटे बदलावों के बीच में जागरूकता फैलाएगी और जिन्हें बेहतर पर्यावरण के लिए हमारी जीवन शैली में हम उसे शामिल कर सकेंगे। ठीक है, इस प्रकार की जागरूकता फैलाएगी। याद रखेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स का पॉइंट है कि फरवरी 2022 में प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम जो है 2020 की घोषणा की जा चुकी है। ठीक है, याद रखेंगे कब प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2022 की जो है उसकी घोषणा फरवरी 2022 में की गई है, जिसमें कि हम देखते हैं कि ये जो शुभंकर का जो पार्ट है, शुभंकर में अवेयरनेस फैलाना और हम एक ऐसा अवेयरनेस कि हम डेली लाइफस्टाइल में उसे क्या है स्थायी रूप से अपना सके। और दूसरा क्या है देखते हैं, हरित पहल। हरित पहल में देखते हैं जो सिंगल यूज प्लास्टिक है, इसे हम शॉर्ट फॉर्म में क्या कहते हैं, एस यू पी। अभी भी अभी रिसेंट में अगर न्यूज़पेपर में देखेंगे एक जुलाई 2022 से क्या है, छत्तीसगढ़ में भी क्या है, इस प्रकार की चीजें जो है प्रतिबंध लग जाएंगी। इसलिए आप जगह-जगह देखेंगे तो ये अवेयरनेस फैलाया जा रहा है। तो जो हरित पहल है इसमें क्या होता है कि इसमें देखिए, इसमें चार महत्वपूर्ण बातें होंगी। पहला क्या है कि आप देख रहे थे एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा सिंगल यूज प्लास्टिक और उसका जो प्रबंधन है उस पर प्रभावी रूप से क्या है काम करेंगे और उसका ट्रैकिंग भी करेंगे। दूसरा, प्लास्टिक पैकेजिंग की जो है अकाउंटेबिलिटी तय करेंगे, उसमें जो है ट्रांसपेरेंसी लाएंगे, चाहे जो ई कॉमर्स वाले साइट्स हैं, डिफरेंट टाइप के ब्रांड्स जो मालिक हैं, या अलग-अलग प्रकार का इसका मैन्युफैक्चरिंग, उसका पैकेजिंग, उसके बाद पूरा अब लाइक मैनेजमेंट का पार्ट जो है यहाँ पे इसे रेगुलेट किया जाएगा। तीसरा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और जो लोकल गवर्नेंस के द्वारा म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, पंचायत, उन सब का भी इन्वॉल्वमेंट होने वाला है, जिसमें कि सिंगल यूज प्लास्टिक को क्या है निगरानी में रखा जाएगा। और प्लास्टिक कचरे के री पुनर्चक्रण हेतु राष्ट्रीय स्वास्थ्य एवं पर्यावरण संस्थान तथा राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम द्वारा इस प्रकार का मैनेजमेंट किया जाएगा। यहाँ पे याद रखेंगे ट्रीन रीयूज, रिसाइकल और यहाँ पे, यहाँ पे देख रहे हैं रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल। पहले आपका क्या है उत्पादन जो है आप कम से कम प्रयोग करो, कम उपयोग करो, पुनः उपयोग करो और यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, यहाँ पे रिसाइकल और पुनर्चक्रण कर लो। ठीक है, ये बातें आपको याद रखनी है। ट्रिपल आर का अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी कंटेंट इंपॉर्टेंट है और इस बार जो है स्लाइड में मेंस के लिए कुछ और खास और बहुत महत्वपूर्ण बात है वो ये है।
आपके अगर पेपर फोर में देखते हैं, पेपर फोर में Science & Technology का पार्ट जिसमें कि एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी है, वहां पे ये चीज पूछी जाती है। तो तीन महत्वपूर्ण टेक, जो है एग्रीकल्चर फार्मिंग का याद रखेंगे। पहला है आप देखते हैं नेचुरल फार्मिंग, दूसरा जीरो बजट फार्मिंग और तीसरा है ऑर्गेनिक फार्मिंग। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं उन सभी बातों को जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले अगर देखें इसमें, ठीक है, जीरो बजट प्राकृतिक खेती पंचामृत क्या है। ठीक है, जीरो बजट प्राकृतिक खेती क्या है, तो देखिए यहाँ पे अलग अलग चीजें हैं, बीजामृत, जीवामृत है ना, वापसा, मुल्चिंग और प्लांट प्रोटेक्शन। ठीक है, तो यहाँ पे बिल्कुल इसको समझने में दिक्कत नहीं होगी, सरल तरीके से इस पे एक्सप्लेन किया गया है, गवर्नमेंट की साइट से लिया गया है और रिसेंट में जो है ये न्यूज में रहा था पिछले वीक में। तो जीरो बजट प्राकृतिक खेती का मतलब क्या है, पांच कंपोनेंट हैं, ये पांचों कंपोनेंट का यहाँ पे जैसे जीवामृत, मिट्टी में क्या है, जितने भी माइक्रोबियल्स है, सूक्ष्म जीव है और केंचुओं की बढ़त, ये क्या करेंगे सूक्ष्म जीव और अर्थवर्म या केंचुआ क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा ज्यादा एयरी बनाएंगे, वायवी बनाएंगे और वहां पे अपना जो है जो एमी वो जो क्या रिलीज करते हैं, वो रिलीज क्या करते हैं, उनका जो वेस्ट पार्ट जो होता है वहां पे खाद का काम करता है। ठीक है, तो मिट्टी में सूक्ष्म जीवों और केंचुओं की बढ़त, ये पहला, इसे जीवामृत कहते हैं, जीवों से मिलने वाला अमृत, ठीक, सीधा सीधा याद रखेंगे। उससे क्या है, उसका जो है लाइक फीकल मैटर जो होता है उत्सर्जन के द्वारा प्राप्त होता है, वो क्या है यहाँ पे उसके लिए एक पंचामृत या जीवामृत का काम करता है। ठीक है, दूसरा बीजामृत, जो फंगस और मिट्टी में होने वाली बीमारियों से नई जड़ों की रक्षा। ठीक है, तो इसमें क्या है, इसे बीजामृत कहते हैं। उसके बाद देखते हैं आच्छादन। आच्छादन खर खरपतवार की वृद्धि को रोकने और नए और नमी बनाए रखने के लिए पौधों को ढकना। जितने भी वीड्स होते हैं उसकी वृद्धि को रोकने के लिए और उसमें नमी बनाए रखने के लिए आच्छादन यहाँ पे करते हैं। ये इसमें याद रखना, ये जीरो बजट और ये प्राकृतिक खेती का है, याद रखना ये ऑर्गेनिक फार्मिंग नहीं है, ये प्राकृतिक खेती है, दोनों में अंतर भी है, अभी थोड़ी देर में उसे अंतर को समझेंगे। तीसरा है वापसा, यानी कि सिंचाई की जरूरत कम करने हेतु प्रोत्साहन, इसे हम वापसा कहते हैं। और इंटरक्रॉपिंग, एक फसल के साथ दूसरी फसल को उगाना, जैसे कि आप देखते हैं किसी जगह अदरक की खेती हो रही है तो अदरक जो है वो लंबे समय आठ से नौ महीने लगते हैं, तो यहाँ पे अदरक की खेती के पहले शुरुआती पहले महीने में कोई इस प्रकार का जो उत्पादन लिया जा सकता है, जैसे कि उस पर आप कोरिएंडर या डिफरेंट टाइप की भाजीस या डिफरेंट टाइप की अलग क्रॉप ले सकते हैं। ठीक है, लाइक जितने वेजिटेबल्स वगैरह ले सकते हैं। ठीक है, उसी के ऊपर उसकी अलग हाइट पर एक और ले सकते हैं, जो पल्सेस वगैरह उसको ले सकते हैं। और उसके बाद जो है जब ये जो है आपका अदरक होगा वो लंबे समय बाद जो है उसका जो है लाइक आठ से नौ महीने बाद उसको हार्वेस्ट आप कर सकेंगे। ठीक है, या उसको खोद सकेंगे। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे इसके खेती क्या है, जीरो बजट खेती या प्राकृतिक खेती का मतलब क्या है? इसका मतलब है कि बिना रसायनों के उपयोग से प्राकृतिक खेती, प्राकृतिक तरीके से खेती करना, जिसमें अच्छी फसल के लिए गाय के गोबर, पौधों के अर्क का उपयोग करते हैं, ठीक, और उत्पादन लागत कम करके कम करके ऋण पर निर्भरता खत्म करना, ठीक है। यानी उत्पादन लागत लागत कम होती है, इनपुट कॉस्ट कम होता है, तो इसलिए क्या है, ज्यादा फायदा होता है। किसी प्रकार का कोई भी यहाँ पे केमिकल यूज नहीं किया गया है। सिर्फ याद रखना, गाय के गोबर, पौधों के अर्क, सूक्ष्मजीव, केंचुआ, फंगस, मिट्टी और दूसरे ऐसे जो है, जो हरी खाद वगैरह जो है यहाँ पे यूज किया जा सकेगा। अब यहाँ पे देखते हैं, आपके दिमाग में उठ रहा होगा क्वेश्चन कि इसका क्या फायदा है। इसका फायदा यहाँ पे देखिए कि नेचुरल फार्मिंग का जो है क्या महत्व है। पहला तो उत्पादन लागत कम होता है, ये सबसे पहला पॉइंट है, है ना। इसमें क्या है, पूरी तरह से किसी प्रकार केमिकल यूज नहीं किया जाता, तो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है। जल की लागत कम खपत होती है क्योंकि एयर ही बन जाता है, पानी जो है एयर, जो मिट्टी जो है ज़्यादा वायवी बन जाता है, तो जल की खपत भी कम हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे क्या देखते हैं कि वाष्पीकरण के माध्यम से जल के नुकसान को रोकने के लिए मिट्टी कवर करते हैं, प्राकृतिक प्रति बूंद फसल की मात्रा को अनुकूलित करती है, दैट्स इट. मृदा स्वास्थ्य को पुनर्जीवित करना, ठीक है, यानी सॉइल का जो हेल्थ को उसको बनाए रखना। सॉइल का हेल्थ के लिए कौन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं, जितने भी बैक्टीरिया वगैरह जो होते हैं, जितने भी अर्थवर्म होते हैं, छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, वो क्या करते हैं, इस अर्थ को फर्टाइल बनाते हैं। एनवायरमेंट संरक्षण के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, पशुधन स्थिरता के लिए पॉइंट इंपॉर्टेंट है, जैसे गाय का मूत्र और देखते हैं गाय का गोबर आदि से क्या है, हम इकोसिस्टम को जीवित कर सकते हैं, रिसाइकल कर सकते हैं, है ना। काफ़ी फ्लेक्सिबल टाइप का ये जो है, इस टाइप का जो है ये फार्मिंग होता है, जिसमें कि किसी प्रकार की कोई भी लाइक प्रॉब्लम नहीं होती। इसमें इस प्रकार के जो क्रॉप्स होते हैं इसकी जो सस्टेनेबिलिटी भी है बहुत हाई होती है। ये बेसिकली पॉइंट है पूरे मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप चाहें तो इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये कंटेंट। हाँ, प्रीलिम्स में पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट वो चीज़ है कि लाइक कौन कौन से कंपोनेंट हैं या प्राकृतिक कृषि क्या है, समथिंग लाइक दैट. इसके बाद देखते हैं कि यदि हम ऑर्गेनिक लाइक फार्मिंग और प्राकृतिक uh, जो फार्मिंग होते हैं, नेचुरल फार्मिंग होते हैं, इसमें डिफरेंस क्या है। अल्बर्ट हावर्ड का नाम जानते हैं? अल्बर्ट हावर्ड ने सबसे पहले लाइक ऑर्गेनिक फार्मिंग या जो है यहाँ पे जैविक कृषि का उसने उन्होंने सबसे पहले कंसेप्ट दिया था, ठीक है, अल्बर्ट हावर्ड ने। जैविक कृषि में क्या होता है, जैविक उर्वरक और खाद जैसे कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, गाय के गोबर आदि का जो है उपयोग करते हैं। प्राकृतिक खेती में मिट, में देखते हैं मिट्टी में ना तो रासायनिक ना ही जैविक खाद डाली जाती। वास्तव में बाहरी उर्वरक का प्रयोग मिट्टी में ना में बिल्कुल नहीं किया जाता, ठीक है। यहाँ पे याद रखेंगे, इसके पहले स्लाइड में मैंने कहा था कि कुछ जैविक खाद डाला जाता है, जैविक खाद नहीं, वो गोबर खाद डाला जाता है, ठीक है, किसी प्रकार का केमिकल नहीं डाला जाता। कुछ जो है जैविक खाद मतलब जो वहाँ पे जो अर्थवर्म है, जो वहाँ पे जो छोटे छोटे माइक्रोबियल्स होते हैं, उन्हीं के द्वारा वो प्राप्त होती है, ठीक है। तो कंफ्यूज होना नहीं है, आप चाहें तो उसे सिमिलर भी मान सकते हैं कि गोबर यूज किया जा रहा है और कुछ अर्थवर्म वगैरह वो सब चीजें वहाँ पे आ, वो वहाँ पे ऑटोमेटिकली वहाँ पे उपलब्ध है पहले से ही, ठीक है, वो नेचुरल तरीके से वहाँ उपलब्ध है। जबकि यहाँ पे आपने वर्मी कंपोस्ट बनाया हुआ है, गोबर की खाद जो है वहाँ एक जगह से दूसरी जगह वहाँ पे डाला जा रहा है, ठीक है, वो नेचुरली है, यहाँ पे बना के उस पर डालते हैं, ठीक। जैविक खेती करने के लिए अभी जो है जो बेसिक फंड फंड जो है इंफ्रास्ट्रक्चर है या जो प्रोसीजर है, जैसे कि जुताई करना, गुड़ाई करना, खाद का मिश्रण निदाई आदि की जो है आवश्यकता होती है। जबकि इसमें क्या मैंने बताया, प्राकृतिक खेती में मिट्टी की सतह पर ही वहां पे क्या बैक्टीरिया छोड़ देते हैं, अर्थवर्म छोड़ देते हैं, जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस का क्या करते हैं, अपघटन करते हैं, और इससे धीरे धीरे क्या मिट्टी जो है पोषक होते चलती है। व्यापक स्तर पर खाद की आवश्यकता के कारण जैविक कृषि अभी थोड़ा महंगा है, क्योंकि हम पूरी तरह से डिपेंड हो गए फर्टिलाइजर्स पर, जिसमें कि यूरिया, डाई अमोनियम फास्फेट, आप देखते हैं सुपर फास्फेट, डिफरेंट टाइप के पोटास, ऐसे बहुत सारे लाइक फर्टिलाइजर्स पर हमारी डिपेंडेंसी है। अब यहाँ पे तुरंत ऑर्गेनिक फार्मिंग वाला जो कंसेप्ट यदि हम लाएंगे तो इस केस में क्या होगा, कि इस केस में होगा कि ये जो है काफी कॉस्टली हो जाएगा, क्योंकि डिमांड्स उतनी, डिमांड्स के हिसाब से सप्लाई जो है उतना पॉसिबल नहीं है फिलहाल की स्थिति में। जबकि प्राकृतिक कृषि एक बहुत कम लागत वाली कृषि पद्धति है जो इस लोकल जो बायोडाइवर्सिटी के साथ ही एक्लेमेटाइज या अनुकूलित हो जाती है। तो याद रखना, प्राकृतिक खेती में ना जुताई की जरूरत पड़ती है, ना मिट्टी को पलटा जाता है, ना ही किसी प्रकार का उर्वरक यूज किया जाता है। किसी भी पद्धति में ये जो है नहीं अपनाया जाता। उसे ने कहा नेचुरली इकोसिस्टम के थ्रू वहां पे वो उस प्रकार का लैंड जो है फर्टाइल होता है, जहां पे बीच बीच में बीच बीच में आप अपनी क्रॉपिंग कर सकते हैं और उसी के हिसाब से वो ग्रो करेगा। क्लियर हो गया। इसके बाद आप देखते हैं रक्षा मंत्रालय ने 101 वस्तुओं की तीसरी सकारात्मक स्वदेशीकरण किया है, ठीक है। जो जो इंडिजिनेशन वाला जो है, इंडिजिनस जो पार्ट है, स्वदेशीकरण का पार्ट है, याद रखेंगे ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगस्त 2020 में 101 वस्तुओं वाली प्रथम नकारात्मक स्वदेशीकरण सूची को अधिसूचित किया गया था। और दूसरी बार में हम देखते हैं दूसरी स्वदेशीकरण में जून 2021 में 108 ऐसे वस्तुओं को अधिसूचित किया गया था, जिसको हम पूरी तरह से क्या करेंगे, इंडिजिनस तरीके से इसे अपनाएंगे, जिसमें कि हम तीसरी सूची अभी लेटेस्ट में जो है लॉन्च की गई है या रिलीज की गई है, जिसमें कि हम देखते हैं 101 है, ठीक है। पहले भी 101 था, दूसरे में 108 था, तीसरे में फिर से 101 है, जिसमें कि हम क्या देखते हैं, अत्यधिक जो जटिल सिस्टम है, सेंसर्स है, हथियार, गोला बारूद, हल्के वजन वाले टैंक है, आर्टिलरी सिस्टम्स हैं, जितने भी जो गश्ती वाले पोर्ट्स हैं, ठीक है, और जो आदि ये जितने भी जो इक्विपमेंट्स है, रक्षा उपकरण है, इसको हम क्या करेंगे, हम इसका पूरी तरह स्वदेशीकरण करेंगे, यहीं पे उसे क्या है निर्माण करेंगे। हमारे एक्चुअल में देखा जाए इसकी जो है अलग अलग जो है इसकी जो है डिफरेंट कहनी चाहिए श्रेणियां हैं। ये श्रेणियों को भी हम समझेंगे कि याद रखना है हमारा जो टारगेट है दिसंबर 2022 से लेकर दिसंबर 2027 तक हम लगातार जो है स्वदेशी चीजें जो है बनाने का हमका टारगेट रखा गया है, जिसमें कि हथियार और प्लेटफॉर्म को ज्यादा जो है इसमें रखा गया है। 101 जो वस्तुओं को अब से रक्षा अधिकरण प्रक्रिया डीएपी 2020 के प्रावधानों के अनुसार जो स्थानिक स्रोतों से खरीदा जाएगा, उसमें जो अलग-अलग श्रेणियां हैं याद रखेंगे कि यदि हम खरीदते हैं तो जैसे कि भारतीय स्वदेशी रूप से विकसित और निर्मित, यहाँ पे हम डेवलप भी हमारी टेक्नोलॉजी कर रहे हैं और मैन्युफैक्चरिंग भी हमारी जो है हमारे जो है लाइक इक्विपमेंट्स या हमारे जो उपकरण है वो क्या पूरी तरह से स्वदेशी है। तो खरीदेंगे हम देखते हैं स्वदेशी रूप से, वो डेवलप भी है, टेक्नोलॉजी भी इंडिजिनस है और यहीं पे मैन्युफैक्चरिंग भी हो रही है। दूसरा हम क्या करेंगे, इंडिजिनस है जिसे हम खरीदेंगे, और तीसरा क्या करेंगे कि खरीदें और बनाएं, कि जिसमें कुछ चीजें जो से उत्पाद वगैरह जो है कुछ उसके जो प्रोडक्ट है उसको खरीदेंगे और उसे जो है बनाएंगे उसकी मदद से। खरीदें जैसे कि वैश्विक लेवल पे हम देखेंगे और भारत में निर्माण करेंगे, तो वैश्विक लेवल पे हम खरीदे, भारत में निर्माण किए, तो यहाँ पे खरीदे और बनाए दोनों चीजें यहाँ पे देखेंगे। और यहाँ पे क्या है, हम विदेशों से खरीदेंगे। थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा, देखिए लास्ट और फर्स्ट को, पहला हम खुद ही बनाएंगे, डेवलप करेंगे, खुद ही मैन्युफैक्चर करेंगे। दूसरा हम खरीदेंगे, ठीक है। तीसरा हम खरीदेंगे और बनाएंगे उसके जो है डिफरेंट अलग-अलग पार्ट, ठीक है। और तीसरा हम देखते हैं कि वैश्विक रूप से इसे भी खरीदा जाएगा और भारत में ही निर्माण किया जाएगा। और चौथा है जो है खरीदेंगे ग्लोबल तरीके से, वैश्विक से, विश्व से। जैसे कि ये चौथा पॉइंट ये है कि हम रशिया से कुछ चीजें इंपोर्ट किए तो वो पूरी तरह से खरीदे हैं, कुछ चीजें जैसे हम यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है, तो कुछ ऐसे प्रोडक्ट की, कुछ उत्पाद की, कुछ उसके इंस्ट्रूमेंट की जरूरत पड़ेगी तो वो बाहर से भी मंगाएंगे, ठीक है। इसकी अलग-अलग कैटेगरी है, ठीक है, याद रखेंगे। इसका जो महत्व है इसमें क्या है, घरेलू उद्योग को बढ़ावा मिलेगा, फिस्कल डेफिसिट को कम करने में मदद मिलेगा और रक्षा जो का जो है स्वदेशीकरण हो सकेगा, ठीक है। यहाँ पे इस बात को ध्यान रखेंगे कि ये जो पॉइंट है स्वदेशीकरण, ये स्वदेशीकरण को ध्यान देंगे। रक्षा अनुसंधान विकास संगठन के द्वारा जब हम यहाँ स्वदेशीकरण की बात करते हैं तो भारत दुनिया के सबसे बड़े जो है लार्जेस्ट कहना चाहिए, वन ऑफ द लार्जेस्ट जो है जो रक्षा जो उत्पाद है उसका जो है इंपोर्टर है, ठीक है। रक्षा उत्पादकों के उत्पादों के इंपोर्ट में बहुत बड़ा इंपोर्टर भारत एक उसमें शामिल है। और अगले पांच वर्षों में जो सशस्त्र बलों द्वारा रक्षा खरीद पर लगभग 130 बिलियन अमेरिका डॉलर खर्च करने की उम्मीद है। तो जितना ज्यादा हम स्वदेशीकरण करेंगे उतना जो है कम हमको आ, जो है राजकोषीय घाटा कम होगा, लाइक हम कह सकते हैं ये फंड को हम बचा सकेंगे।
आप सोचिए कि इस प्रकार का जो स्वदेशीकरण का जो है कि सोच सबसे पहले किन की थी, तो डॉक्टर कलाम ने बहुत पहले 1980 के दशक में ही आईजीएमडीपी का जो है यहाँ पे वो सोच लिया था। उसके तहत जो है, है ना, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश, एक ऐसे मिसाइल जिसका जो है यहाँ पे अगर हम करेंगे, इसका उत्पादन भी यहीं से करेंगे, टेक्नोलॉजी भी इंडिया की होगी। तो ये जो पांच महत्वपूर्ण मिसाइल जो इसका integrated guided missile development programme है, एकीकृत गाइडेड मिसाइल विकास कार्यक्रम जो है, इसमें देखते हैं उन्नीस सौ तिरासी से स्टार्ट हुआ था और डॉक्टर कलाम के नेतृत्व में ये स्टार्ट हुआ था, जिसमें कि पांच सफल मिसाइल इसमें बनाया गया था। तो ये स्वदेशीकरण की प्रक्रिया उस समय से स्टार्ट हो गई थी। अब यहाँ पे क्या देखते हैं, अगर ऐसा क-, आप अभी वर्तमान में देखते हैं कि भारत का जो अग्नि सीरीज का मो-, मिसाइल है, जिसको बनाने में डॉक्टर टेसी थॉमस का बहुत योगदान है, इसलिए उनको अग्निपुत्री भी कहा जाता है। तो ये अग्नि सीरीज का मिसाइल जो है अब हाइपरसोनिक मिसाइल की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं, या फिर हम कहें इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल तो हम बना ही चुके हैं, इसका रेंज बढ़ा रहे हैं। इसका रेंज बढ़ाने कहने का मतलब हम कह सकते हैं कि जो 6000 किलोमीटर तक जो इसका रेंज था वो 8000 10000 किलोमीटर तक आने वाले समय में हो सकेगा, और हम ऐसी टेक्नोलॉजी का सक्सेसफुली प्रदर्शन कर भी चुके हैं। ठीक है, तो आज के सेशन में हमने डिफरेंट टाइप की अलग-अलग करंट इस वीक का देखा, जिसमें कि बहुत, बहुत ज़्यादा करंट इंपॉर्टेंट तो नहीं थे, लेकिन जो जो इंपॉर्टेंट थे उस सभी कलेक्शन को मैंने आपको देने का प्रयास किया है। आई होप आप सभी बातों को समझे होंगे। फिर भी कहीं पे कोई डाउट है डेफिनेटली आप पूछिए, I will definitely answer you. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कमिंग वीक में फिर से साइंस टेक और Environment के Current Affairs के साथ। Thank you so much, have a nice day.